Hello guys and welcome back to my YouTube channel. आज फिर से एक बार फ्री की ट्रेड हुआ था, ठीक है। फ्री की ट्रेड के बारे में आपने सुना ही होगा। तो आज क्या हुआ था, थर्टी सेवन वन हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है वो यहाँ की इस कैंडल की मैं बात कर रहा हूँ, टेन ट्वेंटी नाइन की कैंडल। तो टेन ट्वेंटी नाइन की कैंडल थ्री फोर्टी थ्री से ऑलमोस्ट यहाँ पे चार्ट पे अगर आप देखोगे तो सिर्फ सिक्स एटी सेवन दिखाएगा आपको, लेकिन यहाँ पे हाई इसने लगाया है नाइनटीन ट्वेंटी वन का। तो आप सोच सकते हो कि ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स सिक्स टाइम्स ये चला गया था ऑप्शन। तो आपको पता है कि ऑप्शन जब शूटअप होता है तो मतलब कितना प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस की भी बात करेंगे कि किसका प्रॉफिट हुआ था और किसका लॉस हुआ था, और बैंक निफ्टी में क्या सिनेरियो बन रहा था। ये कैंडल जब ये हुआ तब बैंक निफ्टी और निफ्टी में क्या हुआ था, ठीक है। तो वहाँ पे भी हमको समझेगा कुछ, तो चार्ट्स भी हम लोग देखेंगे, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, ठीक है। तो आज यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको बताया थर्टी सेवन वन हंड्रेड का जो पुट ऑप्शन है वो अचानक से स्पाइक हो गया, और ये जो स्पाइक है चार्ट पे हमको सिर्फ सिक्स एटी सेवन तक ही दिख रहा है। तो कई बार मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है और आप लोगों के साथ भी हुआ होगा कि आपने एसएल लगाया है सिक्स हंड्रेड का फॉर एग्जांपल, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, लेकिन चार्ट पे आपको दिख रहा है कि सिक्स नाइन्टी सेवन या सिक्स नाइन्टी एट तक ही आया है मार्केट, लेकिन इसने क्या किया, आपका एसएल हिट कर दिया। तो ये तो आपके साथ होता होगा बहुत बार, और आपने सोचा भी होगा कि ये क्यों हो रहा है। तो इसको बोलते हैं हम लोग इनसाइड ऑर्डर, ठीक है। इनसाइड ऑर्डर क्या होता है, चार्ट पे अपडेट नहीं होता है, लेकिन जो सिस्टम होता है, जो ट्रांजैक्शन होता है बायर और सेलर का, वो एग्जीक्यूट हो जाता है, क्योंकि इस प्राइस पे कोई ना कोई सेलर या फिर बायर रेडी होता है उस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए। तो ऐसा जब होता है, इससे हमको पता चलता है कि चार्ट्स पे अगर अपडेट नहीं हुआ तो जो मूव क्विक होते हैं, तो क्विक मूव बहुत बार ऐसा होता है कि जो क्विक मूव होते हैं वो चार्ट्स पे हमको नहीं दिखेंगे, ठीक है। और जो स्पॉट चार्ट है वहाँ पे गैप क्रिएट हो गया था। तो वैसे ही जो ये टेन ट्वेंटी नाइन की कैंडल है, इसमें आया तो था ये सिक्स एटी सेवन तक, लेकिन ये चला गया था नाइनटीन ट्वेंटी वन तक, ठीक है। तो इससे हमको पता चलता है कि कितना क्विक ये मूव था। तो इसमें लॉस किसका होगा, और सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि बैंक निफ्टी और निफ्टी में क्या बना था, यहाँ पे क्या पैटर्न बना था, ठीक है। यहाँ पे आप अगर देखोगे तो ये है टेन ट्वेंटी नाइन की कैंडल, आप देख सकते हो यहाँ पे गैप क्रिएट हो गया। सिंपली ये कैंडल यहीं पे क्लोज हो गई और ये ओपन हो गई यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट फिफ्टी पॉइंट्स का गैप स्पॉट चार्ट में क्रिएट हो गया था, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, सबसे पहले ये जान लीजिए, लिक्विडिटी कम होने की वजह से ही ऐसा सब होता है। तो लिक्विडिटी कम क्यों हो गई, क्योंकि मार्जिन रूल आ गया। मार्जिन रूल किसने लाया, SEBI ने लाया। अब आपको सब कुछ क्लियर हो रहा होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। मार्जिन जो है, मार्जिन की वजह से लिक्विडिटी कम हो रही है, ठीक है। आपके जैसा ट्रेडर, मेरे जैसे ट्रेडर, जो नॉर्मल रिटेलर्स हैं, वो लोग क्या करते थे पहले, पंद्रह हज़ार में, मैं खुद पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार में एक लॉट बैंक निफ्टी का सेल करता था, उसी के लिए आज मुझे one lakh sixty three thousand देने पड़ रहे हैं। तो यही था पहले सब कुछ, मतलब इक्वालिटी थी स्टॉक मार्केट में। पहले हर कोई आता था, जिसको ऑप्शन सेलिंग करना है वो करता था, जिसको ऑप्शन बाइंग करनी है वो करता था, जो जिसको इक्विटी करना है वो करता था। अभी इस मार्जिन रूल की वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे ज़्यादातर लोग ऑप्शन बाइंग में चले जा रहे हैं और जो ऑप्शन सेलर्स हैं वो उनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन मैं ये भी मानता हूँ कि ऑप्शन सेलर जो है ज़्यादातर बड़े प्लेयर्स हैं, उनके पास कैपिटल की कोई कमी नहीं है, ठीक है। तो ऑफ टॉपिक नहीं जाएंगे हम लोग, अभी फिलहाल चार्ट देख लेते हैं। टेन ट्वेंटी नाइन की कैंडल है, यहाँ पे गैप क्रिएट हो गया था। अगर निफ्टी में हम लोग टेन ट्वेंटी नाइन की देखेंगे तो यहाँ पर भी गैप क्रिएट हो गया था, दोनों साइड गैप क्रिएट हो गया था। और ये जो ऑप्शन का चार्ट है इसमें तो इसने चार्ट पे बताया नहीं, लेकिन ये थ्री टाइम्स इससे भी ऊपर जा चुका था। अब हम बात करते हैं कि लॉस किसका हुआ था। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे लॉस किसका हो रहा है, जिनका डायरेक्शन गलत है, ठीक है। अब ऐसा बोलने पे ये हम लोग कोई टेक्निकल या फिर ये नहीं करे कि कौन अच्छा ट्रेडर है कौन ये है। मैं बस आपको ये बोल रहा हूँ कि आपका काम है प्रॉपरली ट्रेड करते रहना, ठीक है, विद एसएल। अब कुछ लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि SL market order, SL limit order लगाओ। अगर आप एसएल को लिमिट ऑर्डर लगाते हो यहाँ पे, जब भी आप ट्रेड प्लेस कर दोगे तो यहाँ पे एसएल, तो इससे होगा क्या, इससे और भी एक प्रॉब्लम है, ठीक है। लिमिट ऑर्डर क्यों लगाओ बोल रहे लोग, ताकि जो आपकी लिमिट ऑर्डर जो भी आपने प्राइस सेट करी है उसी के आसपास एक दो रुपये या फिर उसी प्राइस पे आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन अगर प्राइस जंप करती है, जो बहुत बार होता है, आपने यहाँ का लगा दिया और प्राइस ने अगर जंप कर लिया है तो आपका लिमिट ऑर्डर तो एग्जीक्यूट होगा नहीं। एग्जीक्यूट नहीं होगा तो आपका अगर ऑलरेडी लॉस में चल रहा है तो जब मार्केट रिवर्स आएगा तो ही आपका लिमिट ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और मार्केट में क्या होता है, आपको समवेयर अराउंड यहाँ पे या फिर यहाँ पे, यहाँ पे या फिर यहाँ पे निकाल देगा मार्केट। बाय चांस अगर ये फ्री की ट्रेड होता भी और ऑप्शन चार्ट इतना ऊपर जाता जाके सस्टेन कर जाता है तो आप क्या करोगे, तो आपको मैन्युअली खुद के हाथ से यहाँ पे ऊपर में एग्जिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि लिमिट ऑर्डर गलत है या मार्केट ऑर्डर सही है, लेकिन जो होना है उसको आप मतलब पूरी तरह से अवॉइड नहीं कर सकते क्योंकि मार्केट है। मैं बिल्कुल भी फ्री की ट्रेड्स की साइड नहीं ले रहा हूँ, पूरी तरह से ये गलत है। लेकिन ये SEBI को समझना चाहिए कि SEBI के मार्जिन रूल की वजह से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इलिक्विडिटी की वजह से लिक्विडिटी बहुत कम हो चुकी, इसीलिए जो बड़े प्लेयर्स है, जो मैनिपुलेटर्स है, ये लोग रिटेलर्स को लूटने का यहाँ पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है ये सब फ्री की ट्रेड्स हो रहे हैं और क्यों हो रहे हैं किसी को नहीं पता। मैनिपुलेट हो रहा है, मैनिपुलेशन बढ़ चुका है मार्केट में और इतना अवेयरनेस हो रही है लोगों में, फिर भी ये हर दो तीन दिन में हो रहा है, ठीक है। पिछले एक दो दिन में, मतलब पिछले एक दो हफ्तों में ही ये तीन से चार बार ऑलरेडी हो चुका है। तो ऐसे से अगर ट्रेड करेंगे, जिन्होंने भी यहाँ पे पुट सेल किया था, जिनको जिनको लग रहा था कि यहाँ से मार्केट घूम जाओ घूम जाएगा, उन्होंने तो बहुत बड़ा लॉस बुक कर लिया होगा। बहुत सारे स्क्रीनशॉट है मुझे भी TELEGRAM पे मतलब लोगों ने भेजे हैं, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा यहाँ पर। तो इससे बचने का कोई प्रॉपर वे तो नहीं है कि लिमिट ऑर्डर लगाएंगे तो बच जाएंगे, मार्केट लगाएंगे तो नहीं बचेंगे, ऐसा नहीं है। बस आपको थोड़ा सा कॉशियस रहना है, थोड़ा सा जो कॉमन मतलब ट्रेडिंग स्टाइल है उससे थोड़ा सा हट के आपको सेटअप्स ढूंढने पड़ेंगे, जैसा मैं आपको बोलता हूँ। लेकिन कॉशियस रहना ये आपके हाथ में, ठीक है। ब्लाइंडली हम लोग विदाउट एसएल काम कर रहे हैं तो ये भी कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। एसएल रहना चाहिए सिस्टम में, एक दो बार कभी कभी ऐसा होता है, लेकिन ये जो भी हो रहा है गलत हो रहा है, ठीक है। तो thank you for watching this video guys, see you in the next video, thank you.